आप सभी का स्वागत है हमारे चानल ताइमस अफ राजस्थान पर आज हम आपको गौतम राजपूतों के बारे में जानकारी देंगे तो आए शुरू करते हैं गौतम राजपूत वंश सूर्य वंश एक्षवाको शाक्य गुत्र गौतम प्रवरपाच गौतम अंगिरस अपसार बारहस्पते धुरूव कुलदेवी चामुन्ग आमाता बंदी माता दुरुगा माता देवता महादेव योगेश्वर शीराम चंद्रजी वेद यजुरवे शाखा वाजसनेई प्रसिद्ध महापुरुष गौतम बुद्वार सुत्र आरसकरग्रिहा सूत्र गौतम बंश का महामंत्र रेनुका सुक्रेकाशी कालबटेश्वर कालिंजर महाकाय अश्पबलांगनव मुक्तद प्राचीन राज्य कपिलवस्तु अर्गल मेहनगर कोरा बारा उननाव लशकर पुरोई याबदायू निवास वावद पूर्वांचल बिहार मद्यप्रदेश शाखाएं कंडवार गौनिहां रावत अंटैया गौतमिया आदी प्राचीन शाखाएं मोरी मौरे परमार संभवत शोद जारी अनुमानित जंसंख्या 1891 की जंगर ना गौतम रिशी द्वार दिक्षित होने के कारण इनका रिशी गोत्र गौतम हुआ जिसके बाद ये गौतम क्षत्रिये कहलाय जाने लगे वन्ष भास करके अनुसार भगवान राम के किसी वन्षज ने प्राचीन काल में अपना राज्य नेपाल में स्थापित किया इसी वन्ष में महराणा शाक्य सिंग हुए जिनके नाम से यह शाक्य वन्ष कहा जाने लगा इसकी राजदानी का पिलवस्तू गोरखपूर थी इसी वन्ष में आगे चल कर शुद्ध दोधन हुए जिनकी बड़ी रानी से सिधार्थ उत्पन हुए जो गोतम नाम से सुविख्यात हुए जो संसार से विरक्थ होकर प्रभुभक्ती में लीन हो गए संसार से विरक्थ होने से पहले इनकी रानी यशुद्रा को पुत्र राहुल उत्पन हो जुका था इनहीं गोतम भुद्वार के वन्षज गोतम राजपूत कहलाते हैं इस वन्ष में राव, रावत, राणा, राजा आदी पद्वी प्राप्त घराने हैं अश्वघोष के अनुसार गोतम गोत्री कपिल नामक तपस्वी मुने अपने माहात्मे के कारण दीर घथपस के समान और अपनी बुद्धी के कारण कावे, शुकरवार तथा अंगिरस के समान था उसका आश्रम हिमाले के पाश्व में था कई इक्षवाकू वन्षी राजपुत्र अपने पिता के सत्य की रक्षा के निमेत राज लक्षमी का परेतिया कर उस आश्रम में जा रहे थे कपिल लून का उपाध्याए गुरुवार हुआ, जिससे वे राजकुमार जो पहले कौँच गोत्री थे, अब अपने गुरुवार के गोत्र के अनुसार गोतम गोत्री क का गोतम हुआ जिस आश्रम में उन राजपुत्रों ने निवास किया, वर्शाक नामक्वरिक्षों से आच्छा देत होने के कारण, वे इक्षवा कुवंची शाक के नाम से प्रसिद्ध हुए गोतम गोत्री कपिल ने अपने वन्श की प्रथा के अनुसार उन राजपुत उसके दो पुत्र हुए, एक ने अरगल के गोतम वन्श की नीव रखी और दुसरे पधम से सेंगरवन्श चला, इस मत्त के अविशकारक ने लिखा कि एक साव पैतीस पीड़ियों तक सेंगरवन्श पहले सीलोन, लंका, फिर मालवा होते हुए, ग्यारहवी सदी में जालो में कनार में स्थापित हुए, किन्तु यह मत बिलकुल घलत है, क्यूंकि पहले तो अरगल का गोतम वन्श, सूर्य वन्शी क्षत्रिय गोतम भुद्वार का वन्शज है, और दूसरी बात की कनोज में गेहरवार वन्श का शासन ही दस्वी सदीक के बाद शुरू हुआ, त के राज्य पर कोशल नरेश विभाग द्वारा आक्रमन कर इसे नश्ट कर दिया गया था, जिसके बाद बच्चे हुए, शाक्य गोतम क्षत्रियों द्वारा अम्रितो दन के पुत्र पांडु के नित्रित्व में अरगल राज्य की स्थापना की गई, अरगल आज के पूर की राजदानी स्थापित किया, राजा अंगदेव की लड़की अंगारमतीरा राकरन देव को ब्याही थी, राजा अंगदेव ने अरगल से टीन मिल दक्षिन की तरफ एक इला बनवाया, और इस किले का नाम सी क्रीकोट यह किलागय में ध्वन सावशेश के रूप में इक में लड़क्षन रिंद नदी के किनारे अरगल लेश्वर महादेव का मंदिर बनवाया, यहां आज भी शीववरत का मेला लगता है, अरगल राजा कलिंदेव ने रिंद नदी के किनारे कोडे, कोरा, का किला बनवाया, तेरह वी शताब्दी में भरो द्वारा अरगल क का हिसा दबा लिया था, उस समय अरगल राजे में अवद क्षेतर के कनौज के रायवरेली फतेह पूरबांदा के कुछ शेतर आते थे, 1320 के पास अरगल के गोतम राजा नचिकेट सिंग्व बैस्ठाकूर अभः सिंग्व नर्भः सिंग्व का जिक्र आता है, उस समय बै अपनी को गंगासनान के समय विरोधी मुसलिम सेना ने घेर लिया तो, निर्भः व अभः सिंग्व ने उन्हें बचाया था, इसमें निर्भः सिंग्व को वीर गती प्राप्त हुई थी, राजा ने अभः सिंग्व की बहादोरी से खुश हो कर उन्हें अपनी पुत्र और दहेज में उसे डोडिया खेडा का क्षेत्र सहित रायबरेली के 24 परगना, उस समय यह रायबरेली में आता था, और फतेहपुर्क का आशा खेडा का राजा बनाया था, 1323 सीस्वी में अभः सिंग्व यहां के राजा हुए थे, यह पूरा क्षेत्र भरों से खाली करा इसके बाद आगे की पीडी में मर्दन सिंग का जिक्र आता है, अर्गल के घौतम राजा द्वारा चौसा के युद्ध में हुमायूं को हराया गया, जिससे शेर शाह सूरी को मुगलों को अपदस्थ कर भारत का समराट बनने में सहायता मिली, जब मुगलों का भारत में द पुसत्ता बनी रही, और ब्रिटिश काल तक घौतम राजपूतों के एक जमीनदार परिवार शिवराम सिंगलाला को अर्गल नरेश की उपाधी बनी रही, अर्गल के घौतम राजपूतों की एक शाखा पूर्वा चल गई, वहां मेहनगर के राजा विक्रमजीत घौतम जिससे उन्हें राजपूत समाज से बाहर कर दिया गया, विक्रमजीत की मुसलिम पतनी के पुत्र ने इसलाम दर्म ग्रहन कर लिया, जिसका नाम आजम खान रखा गया, इसही आजम खान ने आजमगर राज्ये की नीवर रखी, बस्ती जीले में नगर के गोतम राजा प्र लेकिन उनके कुछ दुष्ट सहयोगियों द्वारा विश्वास गहात करने के कारण वो पकड़े गए तथा उन्हें अंग्रिजो द्वारा मृत्युदंड की सजादी गई इसक्षेत्र के घौतम राजपूतों ने ओरन गजेब का भी मुकाबला किया था उत्तरादिकार संगहर्ष में शाहशुजा भाकर फतेहपूर आया था जिसे घौतम राजपूतों ने शरण दी थी जिसके बाद ओरन गजेब की 90,000 सेना ने हमला किया जिसका 2000 घौतम राजपूतों द्वारा वीरता से मुकाबला किया गया इसमें हिंदू राजपूतों के साथ मुसलिम घौतम ठाकुरों ने भी कंधे से कंधा मिला कर जंग लड़ी बाद में यहां के घौतम राजपूतों ने अंग्रेजों का भी जम कर मुकाबला किया और बगावत के कारण एक हिमली के पेड़ पर बावन घौतम राजपूतों को अंग्रेजो द्वारा फासी की सजादी गई आज घौतम राजपूत गाजीपूर, फत्तेहपूर, मुरादाबाद, बदायूं, कानपूर, बलिया, आजमगड, फैजाबाद, बांदा, प्रतापगड, फरूखाबाद, शाहबाद, गोरकपूर, बनारस, बहराइच, जिले, उत्तरप्रदेश, आरा, छप्रा, दर्भ बारदेश, दूधेला, पहाडी, चकजिला, छप्रा, बिहार में बहु संख्या में बसे हैं, चंद्रपुरा, नारायनगर, मंदसाओर, में उत्तरप्रदेश के फतेहपूर से आकर घौतम राजपूत बसे हैं, कुछ घौतम राजपूत पंजाब के पटियाला, और राजकुमार सिन गौतम करंडा क्षेतर के मैनपूर गाउं के ही निवासी हैं, जो गौतम ठाकुरों का काफी दबंग गाउं हैं, बाकी गौतमों की एक पट्टी आजमगड के मेहनगर लाल गंज बेल्ट में भी हैं, गौतम क्षत्रिये की खापे निमन लिखित हैं, गौ इंद घाट के पास रहने वाले गौतम क्षत्रिये कंडवार गौतम कहे जाने लगे, ये बिहार के छपरा आदी जिलों में हैं, अंटाया गौतम, इन्होंने अपनी जागीर अंतसंट व्यर्थ में खोदी इसलिए अंटाया गौतम कहलाते हैं, ये सर्यू नदी के किनारे चक्हिया, श्रीनगर, जमालपुर, नारायन गढ़ादी गावों में बताये गए हैं, मौर्य गौतम, इस वंच के क्षत्रिये उत्तर प्रदेश के मथुरा, फत्तेह पूर सीकरी, मध्यप्रदेश के उज्जैन, इंदोर, तथा निमार बिहार की आरा जिलों में पाई जा चंडी, गौतम बंच की उपशाखा है, इन क्षत्रियों का निवास उनाव तथा फतेह पूर्द जिलों में हैं, उनाव जिले में बारा की स्टेट गौतम राजपूतों की हैं, इसके मैपाल सिन्ग जमीन दार थे, कोराओं का दूर भी गौतम राजपूतों द्वारा ही बनवाया गया था, बोड़ ग्रंत महायान के अनुसार मौर एक खत्रिय भी शाक्य गौतम खत्रियों की एक शाखा है, इस्ट यूपी, बदायूं के आसपास, बिहार वहमद या प्रदेश के कुछ हिस्सों में गौतम राजपूत बड़ी संख्या में मिलते हैं, अब जबकि घौतम टाइटल राजपूत भूमिहार ब्राम्मन तीनों जातियों में मिलते हैं, बदायूं के घौतम राजपूत अलवर में निकुम्भ राजपूतों के सामन्त थे, जो पांचवी सदीक के बाद बदायूं क्षित्र में आए, और हूनों को हरा कर सत्ता स्थाप जरूर करें, ताकि आपको चानल की हर नई अपडेट्स मिलती रहें